विनम्र और नम्र एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से प्रभु मसीह ने पर्वत पर अपना उपदेश आठ छंदों के साथ शुरू किया, जिन्हें बीटीट्यूड के नाम से जाना जाता है। तीसरा श्लोक है, धन्य है वे जो नम्र हैं, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। जो नम्र है उसे ऐसे व्यक्ति के रूप में देखा जाता है जो सिखाने योग्य, सहनशील, आंतरिक शक्ति रखने वाला और पीड़ा में धैर्यवान है। नम्रता को दूसरों से श्रेष्ठ महसूस करने की कमी या यहाँ तक कि खुद की दूसरों से तुलना करने की कमी के रूप में वर्णित किया गया है। नम्रता के साथ आमतौर पर विनम्रता, नम्रता, शांति और आत्मा में दीन होना जुड़ा हुआ है। विनम्रता, अभिमान का विपरीतार्थी, को दूसरों के संबंध में स्वयं को कमतर करने और आक्रामक आत्मपुष्टि की कमी के रूप में देखा जाता है। जो विनम्र और नम्र होता है वह अक्सर दूसरों के हितों को अपने हितों से पहले रखता है। यह एक आंतरिक ध्यान है जिसमें व्यक्ति अपनी तुच्छता की सराहना करता है। इसका परिणाम ये होता है कि ये एक साथ आंतरिक शांति और संतुष्टि को पनपने में सक्षम बनाता है और साथ ही दूसरों की मदद करने और सेवा करने के लिए स्वतंत्र करता है। घमंडी और अभिमानी व्यक्तियों से बनी दुनिया में जो एक दूसरे के साथ युद्ध करते हुए अपने दिन बिताते हैं, ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि यीशु ने क्यों घोषणा की कि जो लोग विनम्र और नम्र चरित्र के विकास में सफल होने में सक्षम हैं वे धन्य हैं, पवित्र बनाए गए, खुश किए गए, संरक्षित। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स विनम्र और नम्र श्रेणी में देखा जाता है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण: जो व्यक्ति भौतिक उपार्जन से फूला हुआ है वह ब्राह्मण के समान सौम्य व्यवहार नहीं प्राप्त कर सकता। ऐसे व्यक्ति की विद्या सर्प के फन को सुशोभित करने वाले बहुमूल्य रत्न के समान होती है। फन पर बहुमूल्य रत्न होने के बावजूद भी नाग नाग ही है और सामान्य नाग की तरह ही डरावना होता है। यदि कोई व्यक्ति नम्र और नम्र नहीं बनता है तो वेदों और पुराणों का उसका सारा अध्ययन और शास्त्रों का उसका विशाल ज्ञान केवल बाहरी पोशाक है, जैसे मंच पर नृत्य कर रहे एक नाट्य कलाकार की पोशाक। कृष्ण पुस्तक अध्याय अठहत्तर भगवान चैतन्य के शिक्षाष्टक श्लोकों में से एक में कहा गया है, भक्ति को पेड़ से अधिक सहनशील और घास से अधिक विनम्र होना चाहिए। उसे दूसरों को सारा सम्मान देना चाहिए, लेकिन अपने लिए कोई सम्मान स्वीकार नहीं करना चाहिए। एक भक्त के रूप में भगवान चैतन्य इतने विनम्र और नम्र होने के बावजूद जब उन्हें श्री नित्यानंद के शरीर पर लगी चोटों के बारे में सूचित किया गया तो वे तुरंत मौके पर भागे और अपराधियों जगाई और मधाई को मारना चाहा। भगवान चैतन्य का ये व्यवहार बहुत महत्वपूर्ण है।
इससे पता चलता है कि एक वैष्णव बहुत सहनशील और नम्र हो सकता है, अपने व्यक्तिगत सम्मान के लिए सब कुछ छोड़ देते हैं, लेकिन जब कृष्ण या उनके भक्त के सम्मान का सवाल होता है तो वे किसी भी अपमान को बर्दाश्त नहीं करेंगे। भक्ति का अमृत अध्याय नौ। एक भक्त स्वाभाविक रूप से इतना विनम्र और नम्र होता है कि वे जीवन की किसी भी स्थिति को भगवान के आशीर्वाद के रूप में स्वीकार करता है। तत्तेनुकंपाम सुस्मिक्षमण एस पी दस दशमलव एक चार आठ। भक्त हमेशा किसी की भी सजा को भगवान की दया के रूप में स्वीकार करता है। यदि कोई जीवन की इस अवधारणा में रहता है तो वह देखता है कि जो भी उलटफेर होता है वह उसके पिछले दुष्कर्मों के कारण होता है और इसलिए वह कभी किसी पर आरोप नहीं लगाता है। इसके विपरीत वह अपने कष्टों से शुद्ध होने के कारण भगवान के परम व्यक्तित्व से अधिकाधिक जुड़ जाता है। इसलिए पीड़ा भी शुद्धिकरण की एक प्रक्रिया है। श्रीमद्भागवत छह दशमलव एक सात सत्रह। मुरारी गुप्ता श्री chaitanya mahaprabhu के वृक्ष की इक्कीसवीं शाखा भगवान के प्रेम का भंडार थी। उनकी महान विनम्रता और नम्रता ने भगवान चैतन्य का हृदय पिघला दिया। चैतन्य चरितामृत आदि लीला दस दशमलव चार नौ। श्री शुकदेव गोस्वामी ने कहा, भगवान श्री कृष्ण विदुर की गोद में अपने कमल पैर रखकर प्रसन्न हुए, क्योंकि विदुर बहुत नम्र और नम्र थे। विदुर की बातों से मैत्रेय ऋषि बहुत प्रसन्न हुए और उनकी भावना से प्रभावित होकर उन्होंने बोलने का प्रयास किया। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव एक तीन पाँच। एक भक्त को हमेशा बहुत विनम्र और नम्र होना चाहिए और दूसरों को, विशेषकर वरिष्ठों को पूरा सम्मान देना चाहिए। भगवान के परम व्यक्तित्व द्वारा संरक्षित होने के कारण एक भक्त हमेशा शक्तिशाली होता है, लेकिन एक भक्त अपनी शक्ति को अनावश्यक रूप से प्रदर्शित नहीं करना चाहता है। हालांकि जब एक कम बुद्धिमान व्यक्ति के पास कुछ शक्ति होती है तो वह इसका उपयोग इंद्रिय तृप्ति के लिए करना चाहता है। ये भक्त का आचरण नहीं है। श्रीमद्भागवत छह दशमलव एक सात सैंतीस। यद्यपि भगवान अपने बाएं हाथ की उंगली से पर्वत उठाने में सक्षम हैं, फिर भी वे हमेशा विनम्र और नम्र रहते हैं। वह अपने प्रेमी भक्तों के प्रति हमेशा बहुत दयालु रहते हैं। उसने इंद्र यज्ञ के बलिदान से इनकार करके इंद्र के प्रतिशोध के प्रयास को विफल कर दिया है। वह सभी युवा लड़कियों के लिए सभी सुखों का कारण है। वह आप सभी पर सदैव दयालु रहें। भक्ति का अमृत अध्याय पचास। व्यक्ति को मन की विनम्र अवस्था में भगवान के पवित्र नाम का जाप करना चाहिए। अपने आप को सड़क के तिनके से भी नीचे समझना चाहिए। व्यक्ति को एक पेड़ से भी अधिक सहनशील होना चाहिए। झूठी प्रतिष्ठा की भावना से रहित होना चाहिए और सभी को सम्मान देने के लिए तैयार रहना चाहिए। अन्य ऐसी मनःस्थिति में व्यक्ति निरंतर भगवान के पवित्र नाम का जाप कर सकता है।
जब तक कोई विनम्र और नम्र नहीं होता, वह भगवान के चरण कमलों में बैठने के योग्य नहीं हो सकता। श्रीमद् भागवत छह दशमलव एक सात चौदह।